और ये बनी है अप्रॉक्स दो पेज की, दो पेज और ये छोटा सा तीसरा पेज है, ठीक है। तो ये दो पेज कंप्लीट करते हैं और इस पीडीएफ से बाहर कुछ मत पढ़ना, ठीक है। मैं रिकमेंड करूंगा, अगर पढ़ना हो तो जिसको नॉलेज गेन करनी है वो कर सकता है, लेकिन एग्जाम का टाइम है, अभी सिर्फ मार्क्स अच्छे लाने हैं, है ना। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? तो ये हमारा लास्ट टॉपिक बचा हुआ है, ठीक है, information and communication communication technology जो class 10 physical activity trainer है उसका सिलेबस है, लास्ट टॉपिक है, ठीक है। इसको कंप्लीट करते ही हमारा सारा सिलेबस खत्म हो जाएगा और इसकी जो पीडीएफ है वो भी आपको TELEGRAM CHANNEL पे मिल जाएगी, मैंने क्रिएट कर दिया है। और फॉर your kind information ये रहा, ये है TELEGRAM CHANNEL, ठीक है। और यहाँ पे 69 सब्सक्राइबर्स हैं इसमें ऑलरेडी, और यहाँ से आपको पूरा मिल जाएगा, ठीक है। जो भी information होगी इस पे मैं अपडेट कर दूंगा एंड यहाँ से आप इस यूनिट की भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, one of the most important, मैंने अपना टास्क रखा था 1600 सब्सक्राइबर्स का। Thank you so much for completing with within a short span of time. और अभी हम क्या करेंगे, इसका जो टारगेट है वो 1700 का करते हैं। ओके, अब हमारा जो नेक्स्ट टारगेट होगा 1700 का होगा। और जितने भी एग्जाम्स हैं, ठीक है, आपके जो आने वाले एग्जाम है सबकी वीडियोस एंड पीडीएफ आपको मिल जाएंगी। मैं जो है अपनी नॉलेज, मतलब मेरा जो एक्सपीरियंस है एग्जाम्स का एंड ऑल, उस एक्सपीरियंस से आपकी पीडीएफ बना रहा हूँ। तो हर जो पीडीएफ है अप्रॉक्स दो तीन दो तीन पेज में आ जा रही है। ओके, चलो अभी कोई बिना कोई टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। ये UNIT 3 की जो पीडीएफ, UNIT 3 नहीं, जो Information जो एंड Communication आईसीटी जो टॉपिक है हमारा, उसकी मैंने पीडीएफ रेडी कर दी है, ठीक है। और ये बनी है अप्रॉक्स दो पेज की, दो पेज और ये छोटा सा तीसरा पेज है, ठीक है। तो ये दो पेज कंप्लीट करते हैं और इस पीडीएफ से बाहर कुछ मत पढ़ना, ठीक है। मैं रिकमेंड करूंगा, अगर पढ़ना हो तो जिसको नॉलेज गेन करनी है वो कर सकता है, लेकिन एग्जाम का टाइम है, अभी सिर्फ मार्क्स अच्छे लाने हैं, है ना। ओके, तो चलो बिना कोई टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। वाई आईसीटी, हम ये Information and Communication technology जो स्किल्स हैं ये क्यों पढ़ते हैं एक्चुअल में। पहला जो क्वेश्चन है मैंने यही डाला है, देखो वाई आईसीटी, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं अब इसको कि भाई ये जो आईसीटी है ये क्यों पढ़ी जाती है। Now ICT skills helps to communicate, run our business and stay connected with our family and friends. देखो Information, सबसे पहले मैं इसको ब्रेक करता हूं इस यूनिट को। Information, Communication, टेक्नोलॉजी, तीन वर्ड्स इसमें आए हैं, ठीक है। एक तो Information मतलब जानकारी, Communication मतलब एक दूसरे से बात करने का जो मीडियम है, ठीक है, मेथड है वो, और टेक्नोलॉजी, और टेक्नोलॉजी मतलब इसमें हम कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करने वाले हैं, ठीक है, मोबाइल का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ये तीन चीजें, एक तो जानकारी, एक बातचीत और एक टेक्नोलॉजी। मतलब हम बातचीत करेंगे किसके थ्रू, टेक्नोलॉजी के थ्रू। समझ में आई बात? तो ये इस यूनिट का मतलब है। तो यहाँ पे आप कंप्यूटर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और कंप्यूटर से है हम एक दूसरे से कैसे बात कर सकते हैं। ओके, जैसे अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूं that is what, ये Information and Communication technology का एक मेथड है, मतलब एक मीडियम है।
मैं एक यूट्यूब से वीडियो बना रहा हूं, आप उस वीडियो को सीख रहे हैं, है ना, आप उस वीडियो से पढ़ रहे हैं कुछ, तो ये क्या है, एक आईसीटी का जीता जागता एग्जाम्पल है। ओके, नाउ अब यहाँ पे देखो, Information and Communication स्किल जो है वो हेल्प करता है किसमें, कम्युनिकेट में, ठीक है, एक दूसरे से बातचीत करने में, रन अवर बिजनेस, हमारा बिजनेस चलाने में। अब देखो बिजनेस चलाने में कंप्यूटर का बहुत ज्यादा रोल है। जैसे मैंने जो ये यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है, ठीक है, it's just like a business, है ना। अब मैं अब आपको बोल रहा हूं सब्सक्राइब करने के लिए चैनल को, it is what, it is a type of business. Okay, to the fact बात करेंगे, ये एक टाइप का बिजनेस है जो मैं अपने बिजनेस को आगे ग्रो करना चाहता हूं, ठीक है। अब उस बिजनेस में अगर मैं अब मैं आपकी हेल्प कर पा रहा हूं तो वो मेरे लिए बड़ी बात है, ठीक है। And stay connected with our family and friends. अब देखो इसी यूट्यूब के थ्रू, इसी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू मैं आपसे कनेक्टेड हो पा रहा हूं, आप मुझसे कनेक्ट हो पा रहे हैं, है ना। आप आ, मतलब बहुत सारे लोगों ने TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन किया, तो हम क्या हो गए, आपस में कनेक्टेड हो गए। ओके, दैट इज वाई हम इस यूनिट को पढ़ते हैं। ओके, नाउ अब इस यूनिट के अंदर दो चीजें आएंगी मेन जो है आपका, एक तो हार्डवेयर होगा और एक सॉफ्टवेयर होगा, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमें पता होना। तो हार्डवेयर क्या होता है उसके बारे में जानते हैं सबसे पहले। बहुत सारे लोगों को पता होगा, ठीक है, नहीं पता जिसको मैं उसके लिए भी बता देता हूं। Now physical parts that we can see and touch. अब एक नॉर्मल जो कंप्यूटर होता है, ठीक है, लैपटॉप हो या आ, कोई भी ऐसा एक डेस्कटॉप हो, उसमें सबसे पहले मान लो एक रूम में वो रखा हुआ है, आप जब दरवाजा खोलो तो आपको सबसे सामने क्या दिखाई देगा, एक बड़ी सी स्क्रीन दिखाई देगी उसकी, है ना, दैट इज मॉनिटर. उसको क्या बोलेंगे हम, मॉनिटर। फिर उसका एक सीपीयू रखा होगा, सीपीयू बोले तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, वो रखा होगा एक, है ना, एक छोटा सा डब्बा। फिर एक यूपीएस रखा होगा, है ना, जो क्या होगा वो उसको पावर सप्लाई देगा। फिर कहीं पे आपने देखा होगा प्रिंटर भी रखा होगा कहीं अगर साइड में, ठीक है, किसी के पास होगा तो। तो ये सारे क्या है, हार्डवेयर है। हार्डवेयर मतलब जिसको हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, छू सकते हैं, वो सब क्या है, हार्डवेयर है, ठीक है। अब जैसे फोन आपने पकड़ा हुआ है, आप जैसे फोन में पढ़ाई कर रहे हो, है ना, तो फोन में जो आप पढ़ाई कर रहे हो, फोन की जो बाहर की जो बॉडी है इसको आप टच कर पा रहे हो, है ना, तो ये क्या है, हार्डवेयर है। समझ में आई बात? टेंजिबल। अब यहाँ पे जो टेंजिबल है, टेंजिबल का मतलब जो टच कर सकते हैं जिसको हम, ओके, तो यहाँ पे देखो, और जिसको हम देख सकते हैं वो क्या है, हार्डवेयर है। ओके, एग्जाम्पल में आप लिख सकते हो कीबोर्ड, कीबोर्ड को टच कर सकते हैं, मॉनिटर, सीपीयू, ये सारी चीज। ओके, अब मैं बात करूंगा सॉफ्टवेयर की। सॉफ्टवेयर क्या होता है, we can not see but they make the machinery work according to us. हम उसको छू नहीं सकते सॉफ्टवेयर को। अच्छा एक बात बताओ, जो फोन की ऐप है, आप आपके फोन के अंदर जो यूट्यूब है, क्या आप उसको टच कर सकते हो? यूट्यूब को, यूट्यूब का जो रेड कलर का आइकन है, क्या उसको बाहर निकाल सकते हो आप? नहीं निकाल सकते, है ना। तो ये क्या है बेसिकली, ये एक सॉफ्टवेयर है जिसको आप टच नहीं कर सकते, और जिसको आप टच नहीं कर सकते वो क्या हो जाएगा, सॉफ्टवेयर। ओके, नाउ इसका एग्जाम्पल अगर आप देना चाहो तो आप फोन की एप्स दे सकते हो, फोन की कोई भी ऐप का नाम डाल दो, है ना, उसके बाद किसी सॉफ्टवेयर का नाम डाल दो। ओके, तो ये क्या हो जाएगा, जो सॉफ्टवेयर इन द सेंस कि अंदर जो उसका जो फंक्शनरी है। अच्छा एक चीज और, जो सॉफ्टवेयर है वो क्या करता है, वो मशीनरी को रन करता है। मशीनरी को क्या करता है, रन करता है। सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो मशीनरी क्या है, सिर्फ एक खाली डब्बा रहेगा, कुछ कर, हार्डवेयर सिर्फ एक डब्बा है, वो चलेगा नहीं, है ना। ओके, अभी देखो नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, that is the operating system. Operating system क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। This is very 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 important. ये आपको या तो डेफिनेशन आ सकती है व्हाट इज ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, और या फिर आपको इसके ऊपर कुछ भी लिखने के लिए आ सकता है, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, एक बेसिक चीज है, ठीक है, तो ये आ सकता है एग्जाम में, तो इसको ध्यान से पढ़ेंगे। देखो नाउ ऑपरेटिंग सिस्टम होता क्या है, देखो ओएस, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, ओएस भी बोलते हैं। Now this is a this is the software that starts the working as soon as the computer is switch on. जब हम एक कंप्यूटर को स्विच ऑन करते हैं, आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने अपने स्कूल की लैब में, ठीक है, या फिर कहीं पे भी कंप्यूटर रखा देखा होगा, या आपके घर में भी होगा, है ना, उसमें एक स्विच होता है, ठीक है। जब हम नॉर्मली जो इलेक्ट्रिसिटी स्विच वाले को ऑन करते हैं तो सीपीयू के ऊपर एक पावर बटन होता है। जब उस पावर बटन को हम ऑन करते हैं तो उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम अपना काम शुरू कर देता है, ठीक है। तो जैसे ही हमने पावर ऑन किया, किसका, सीपीयू का, उसके तुरंत बाद एक सॉफ्टवेयर एक्टिवेट हो जाता है उसके अंदर, और वही सॉफ्टवेयर क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ध्यान रखना। तो ऑपरेटिंग सिस्टम अगर एमसीक्यू में आए कि ये हार्डवेयर है या सॉफ्टवेयर है, इट इज अ सॉफ्टवेयर भैया, ठीक है भाई। Now this is the software that starts the working as soon as the switch on. जैसे ही कंप्यूटर का स्विच ऑन होता है तुरंत ऑपरेटिंग सिस्टम अपना काम शुरू कर देता है और उसको ऑन करना शुरू कर देता है। ओके, फॉर एग्जाम्पल डेस्कटॉप में अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें, अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, ये एग्जाम्पल्स बहुत जरूरी हैं, ये जो एग्जाम्पल्स मैं अब बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपको कंफ्यूज करने वाले हैं अगर आपने ये याद नहीं किए तो भी याद कर लो, ठीक है, मजा आ जाएगा। देखो जो डेस्कटॉप के जो सॉफ्टवेयर हैं उसका एग्जाम्पल क्या है, उबंटू। अब बहुत सारे लोग पूछेंगे उबंटू क्या है, है ना, मैं बताता हूं अभी। फिर आता है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज और फिर फिर आता है मैक ओएस, है ना। तो यहाँ पे देखो उबंटू, उबंटू क्या होता है बेसिकली, उबंटू है आपकी विंडो। पूरा बहुत पहले टाइम पे क्या होता था, जब ये विंडोज एक्सपी या विंडोज 7, विंडोज 10 आपके लैपटॉप में या फिर आपके कंप्यूटर में होगा, इंस्टॉल होंगी, आपने सुना होगा नाम इनका, विंडोज 7, विंडोज 10, विंडोज 11, 12, है ना, इनका नाम सुना होगा। तो ऐसे ही एक विंडो होती थी जिसका नाम है उबंटू, वो पहले आती थी, है ना। अभी भी किसी किसी बहुत मतलब जो इसका एक स्पेशल पर्पस होता है, उसके लिए इस्तेमाल होती है। ओके, और जैसे पहले भी आती थी विंडोज एक्सपी, तो ये क्या है, अब नहीं आती है, ये अपडेटेड वर्जन आ गए हैं इसके, क्या seven, Windows eight, Windows nine, Windows ten, ठीक है। तो ये क्या है, डेस्कटॉप का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ध्यान रखना। सेम ऐसे ही मैक ओएस, मैक ओएस किसमें आता है, एप्पल के फोन में आता है, मतलब एप्पल के जो डेस्कटॉप आते हैं उनमें। ओके, फिर यहाँ पे देखो फॉर मोबाइल, मोबाइल के अंदर कौन सा आ, वो है आपका आ, जो ऑपरेटिंग सिस्टम, वो एक तो एप्पल का आईओएस है ना, उसके बाद गूगल का एंड्रॉइड। आपके जो फोन है जिसके पास एप्पल का मोबाइल है उसमें क्या होगा, एप्पल का आईओएस होगा, मतलब एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा। फिर जिसके पास नॉर्मल फोन्स है वो क्या होगा, उसमें एंड्रॉइड होगा। एंड्रॉइड क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब जो जैसे ही आप फोन का स्विच ऑन करेंगे तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, उसको फोन को ऑन करना शुरू कर देता है, और वो ऑन कौन करेगा, एंड्रॉइड, ठीक है। ऑल राइट, ओके, नेक्स्ट देखो, समझ में आई ये ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। ये ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो मोबाइल को ऑन करने में मदद करता है, ठीक है। और उसमें जितनी भी ऐप हम देखते हैं, जैसे आ, किसी ने फोन को स्विच ऑन किया है ना, स्विच ऑन किया तो क्या हुआ, बहुत सारी ऐप्स उसमें क्या हो जाएंगी, लोड हो जाएंगी। ओके, नाउ आप देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या होगा, कंप्यूटर। देखो यहाँ पे मैंने एक डायग्राम भी दिया हुआ है, ये एक कंप्यूटर है, ठीक है, एक स्क्रीन है आपकी। ओके, अब यहाँ पे जो एप्स हैं इसके अंदर, इसके अंदर जो ये सॉफ्टवेयर है, दीज आर द, मतलब ये जो बॉक्सेस बने हुए, आइकन्स बने हुए, दीज आर द सॉफ्टवेयर्स, वो क्या है, हमारे सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और ये जो स्क्रीन है ये खुद क्या है, एक हार्डवेयर है, क्योंकि इस स्क्रीन को तो हम छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, है ना। जैसे ये माउस है, तो माउस को क्या है, मैं अपने हाथ से टच कर सकता हूं, तो this is a hardware. Okay, now अब देखते हैं आगे नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा। Okay, computer automatically runs basic program called BIOS। ये BIOS का फुल फॉर्म याद रख लेना, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। समझ में आई बात, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, इसका जो फुल फॉर्म है वो याद रख लेना। A computer automatically runs a basic input output system as soon as it switch on। जैसे ही एक कंप्यूटर स्विच कंप्यूटर या किसी मोबाइल को हम ऑन करते हैं तो उसका जो बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम है वो चलना अपने आप शुरू हो जाता है, ठीक है। तो जैसे ही बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम चलता है उसके तुरंत बाद वो क्या करता है, टेस्ट करता है कि सारी चीजें सही है या नहीं, है ना। मोबाइल के अंदर कोई सॉफ्टवेयर तो डैमेज नहीं है, ठीक है, और मोबाइल के अंदर कोई कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई आ, किसी ने कोई पासवर्ड तो नहीं तोड़ा है, ठीक है। तो इस टाइप की चीजें क्या करता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम पहले ही चेक करता है। अगर वो सिस्टम अपने आप उसने चेक कर लिया और वो सही है, अगर वो सिस्टम उसने खुद ने पास कर दिया, तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, अपना काम करना शुरू कर देगा, मतलब ऐप्स को लोड करना शुरू कर देगा फिर, है ना। उसके जो सॉफ्टवेयर है उनको आ, जो आपकी स्क्रीन पे जो दिखाई देता है उस स्क्रीन में लाना शुरू कर देगा, मतलब उस पोजीशन में उन ऐप्स को लाना शुरू कर देगा, है ना। अब जैसे देखो फॉर एग्जाम्पल मैं एक आपको एक नॉर्मल एक बताता हूं, जैसे मेरे फोन में ये ऐप्स हैं सामने की सामने। अब मैं अगर इस फोन को स्विच ऑफ कर देता हूं, ठीक है, और फिर क्या किया मैंने इसको स्विच ऑन कर दिया, तो क्या ये ऐप्स आपस में इधर उधर चेंज हो जाती हैं? नहीं होती। जिस पोजीशन में हमने स्विच ऑन करने, मतलब इस, अब अगर अभी फोन स्विच ऑन है तो ये मैंने ऑफ कर दिया, तो जिस पोजीशन में ये ऐप है जब स्विच ऑन करेंगे तब भी ये उसी पोजीशन में हमें मिलेगी, है ना। जैसे आ, अगर मान लो ए से कोई ऐप है वो सबसे ऊपर है किसी भी फोन के अंदर, तो जब स्विच ऑन करेंगे वो तब भी ए से सब ऐप जो है वो ऊपर ही मिलेगी, है ना। तो ऐसा होता क्यों है बेसिकली, क्योंकि वो ऑपरेटिंग सिस्टम काम करता है वहां पे। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, जिस पोजीशन में जो है उसको वही पोजीशन में रखता है जब वो स्विच ऑन करते हैं हम किसी फोन को। ओके, तो ये काम होता है किसका, ऑपरेटिंग सिस्टम का। Okay, now next topic is, देखो यहाँ पे कीबोर्ड। कीबोर्ड के बारे में कुछ टॉपिक है उसके बारे में देखते हैं। कीबोर्ड की कीज जो है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है फंक्शन कीज, ये वाला जो टॉपिक है फंक्शन कीज। फिर यहाँ पे लिखा है कमांड कीज, ये navigation keys, control keys, window key, punctuation key, navigation keys फिर से, और न्यूमेरिक की। ये सब का, ये जितनी भी कीज हैं सारी क्या होती हैं बिल्कुल अभी बता रहा हूं। ओके, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम बात करेंगे कंट्रोल की। कंट्रोल की कौन सी होती है, जो सम, देखो इनका नाम से ही समझो आप, कंट्रोल मतलब जो किसी को काबू में कर सके, किसी को कंट्रोल कर सके, है ना। इनका कुछ स्पेशल काम होता है। सबसे पहले तो कंट्रोल कीज में तो पहली ही की क्या है, सीटीआरएल। सीटीआरएल मतलब कंट्रोल की। ओके, उसके बाद शिफ्ट, ये सारी क्या है, स्पेस बार, जो इतना लंबा सा कीबोर्ड पे जो लंबा सा लगा होता है स्पेस बार। एल्ट, एल्ट मतलब alternative. Caps lock, caps lock मतलब जो सारी जो अल्फाबेट्स है उसको कैपिटल कर देगा, ठीक है। फिर टैब, टैब का मतलब एक पर्टिकुलर स्पेस का वो, जैसे हम स्पेस बार दबाते हैं तो एक हैश का स्पेस छूटता है, लेकिन टैब में क्या है, इकट्ठा इतना बड़ा सा स्पेस छूटता है। ओके, नाउ तो ये था कंट्रोल की। समझ में आई बात, कंट्रोल क्या है, किसी को कंट्रोल करने के लिए, सिंपल सी बात है। इसके एग्जांपल्स याद कर लेना, एमसीक्यू में एग्जांपल्स पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन सी कंट्रोल की है, आ, की के नाम दे देंगे, या फिर आपको बोल देंगे कि कंट्रोल की का कौन सा एग्जाम्पल है। सेम वही जो आ, मैंने बताया था कि उसमें जो गेम्स के नाम और ठीक है जो कैटेगरी थी उसके हिसाब से, वैसे ही ये यहाँ पे भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट कौन सी की है, और ये कंट्रोल की कहाँ पे है, देखो ये रही, ये यहाँ पे CTRL, कीबोर्ड खोल के देख लेना, अपने मोबाइल का जो टाइपिंग वाला कीबोर्ड है ना वो खोल के देखना, CTRL जो आपको मिलेगा वो कंट्रोल की है, स्पेस बार भी आपका कंट्रोल की है, है ना। ओके, नाउ फिर बात करते हैं एंटर की। मैंने ये samplepaper में भी samplepaper में भी डिस्कस किया था कि जो एंटर की क्या होती है। एंटर की होती है हमें आगे जाने के लिए, बेसिकली नेक्स्ट जाने के लिए, ठीक है। आइदर एंटर और रिटर्न, या तो वापस चले जाओ, ठीक है, और या फिर आगे लेके जाओ। तो ये अल्टरनेटिव है किसका, ओके का, है ना। ओके का अल्टरनेटिव क्या होता है, एंटर की होता है। आपको पता ही होगा, आपको इसका काम तो पता ही है एंटर का कि ये क्या करता है, है ना। अगर मान लो आ, किसी को मैसेज भेजना है तो हम क्या बोलते हैं, चलो भाई एंटर दबाओ, एंटर दबाओ तो मतलब आगे चलो, है ना। तो एंटर की का काम क्या है, आगे जाना। ओके, नाउ अगर समझ में नहीं आ रही है ना ये चीजें, तो अपना आ, जो मोबाइल है उसकी जो स्क्रीन पे जो कीबोर्ड आता है उसी को देख लेना खोल के, काम पता चल जाएगा आपको। फिर बात करते हैं देखो पंक्चुएशन कीज। अब ये पंक्चुएशन कीज क्या होती हैं, पंक्चुएशन कीज इंक्लूड करती हैं किसको, पंक्चुएशन मार्क, जैसे कॉमा लगाना हुआ, ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगाना हुआ, एक्सक्लेमेटरी साइन लगाना हुआ, ये सारी क्या हो punctuation keys, simple punctuation marks के लिए जो निशान होते हैं उनके लिए, जैसे कॉमा लगाया हुआ हमने, फुल स्टॉप लगाया, इन सब चीजों के लिए। ओके, फिर बात करते हैं नेविगेशन कीज। नेविगेशन का मतलब क्या होता है, डायरेक्शन। सिंपल सी बात है, नेविगेशन का मतलब क्या हो गया, डायरेक्शन, मतलब या तो ऊपर नीचे इधर उधर जाना है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ ऐसे करके जाने वाली जो कीज होती हैं वो उनको बोलते हैं नेविगेशन की। होम का मतलब घर चले जाओ, ये वो वाला घर चले जाओ नहीं है, नहीं अपने घर नहीं जाना यहाँ पे, ठीक है। होम मतलब जो आ, आपने देखा होगा मोबाइल के अंदर नीचे सबसे नीचे तीन वो होते हैं बटन होते हैं, button in the sense touch screen होती है। पहले इस एक में बैक होता है, एक में बीच वाला दबाते हैं तो क्या मिनिमाइज हो जाती है सारी एप्स, है ना। उसके बाद एक होता है होम, तो ये वही होम है, समझ में आई बात। ओके, उसके बाद एंड, एंड मतलब सब कुछ खत्म कर देगा ये। उसके बाद ये है पेज अप, जो पेज एरो ऊपर वाले होते हैं, है ना। जैसे आप अंगूठे से क्या करते हैं, स्क्रीन को नीचे स्लाइड करते हैं, फिर ऊपर की तरफ स्लाइड करते हैं, तो क्या होता है, पेज ऊपर नीचे हो जाता है। ये बेसिकली क्या होता है, फोन में तो वैसा बना दिया है लेकिन कंप्यूटर में तो ऐसा होता नहीं है। तो कंप्यूटर में इसके लिए स्पेशल कीज बनी होती हैं, मतलब कीबोर्ड के अंदर वो बटन दबे होते हैं, उसकी वजह से क्या होगा, हम पेज और पेज अप और पेज डाउन करेंगे। सेम ऐसे ही हम माउस के साथ कर सकते हैं इसको, है ना। माउस के साथ अभी देखेंगे कैसे करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, सेम ऐसी एक पेज डाउन की की होगी। ये सारी क्या है, नेविगेशन। अब यहाँ पे क्या है, डायरेक्शन आ रही है, देखो अप डाउन, है ना, खत्म, होम। तो ये क्या है बेसिकली जो आपकी है नेविगेशन की। समझ में आई बात, नेविगेशन कीज को कैसे पकड़ना है। ओके, नेक्स्ट देखो कमांड कीज। अब ये कमांड कीज क्या होती है?
कमांड की देखो, ध्यान एक चीज मैं बता दूं, आपसे ये नहीं पूछेंगे कि कीबोर्ड में ये कहाँ है, ध्यान रखना, ठीक है, आपको कीबोर्ड की ड्राइंग भी नहीं आएगी। ओके, तो यहाँ पे देखो, अब बात करते हैं कमांड कीज। कमांड की क्या होती है वो जस्ट एक समझाने के लिए आपको दिखाया है। ओके, नाउ कमांड कीज क्या होती है, की सच एज इंसर्ट, डिलीट, बैकस्पेस। अब ये जो कमांड की होती है ये कमांड करने के लिए होती है, मतलब किसी को हुक्म देने के लिए कि भाई चलो इसके बीच में कुछ डालो, इसको डिलीट करो, ठीक है, चलो पीछे जाओ, बैक स्पेस दबाओ। तो ये क्या है, किसी को ऑर्डर दे रहे हैं एक टाइप से। तो ये क्या हो जाएगा, कमांड। कमांड मतलब ऑर्डर देना, समझ में आई बात। डिलीट करो इसको, जैसे आपने कुछ टाइप कर दिया तो बोलते नहीं है मम्मी पापा कोई बोलते हैं चलो इसको डिलीट करो फटाफट, तो ये क्या हो गया, कमांड दिया उन्होंने आपको, कमांड दिया तो कमांड की, सिंपल। फिर बैक स्पेस, बैक स्पेस मतलब पता ही है आपको, अगर मान लो कोई वर्ड गलत टाइप हो जाए, ठीक है, तो बैक स्पेस दबाओ तो फिर हम करेक्ट कर सकते हैं उसको। ओके, तो ये हो गया कमांड कीज। नेक्स्ट देखते हैं विंडो कीज। अब ये विंडो की क्या होता है। ओके, विंडो की में देखो, pressing this key open the start menu. Window key से क्या होता है, स्टार्ट मेन्यू खुल जाता है। अगर मान लो अब यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी की दबाएं कि स्टार्ट मेन्यू खुलता है, the answer is window key. ठीक है, ऑप्शन में आपको दे सकते हैं कंट्रोल की, एंटर की। अब एंटर की में हो सकता है बच्चे कंफ्यूज हो जाएं क्योंकि एंटर का काम भी तो आगे जाना होता है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, ध्यान रखना, स्टार्ट मेन्यू किसमें खुलता है, विंडो की में खुलता है। ओके, नेक्स्ट देखो, अब विंडो की होती कौन सी है मैं दिखा देता हूं आपको एक बार। विंडो की यहाँ पे होती है, यहाँ पे क्या है, एक झंडा सा छपा होता है, है ना। ये कहाँ गई, कहाँ गई, ये वाला, ये वाला क्या है, विंडो की है बेसिकली। यहाँ पे एक झंडा सा छपा होता है ऐसे, ठीक है, हाँ, ऐसा एक हैश सा बना होता है, ठीक है। तो ये क्या होती है, एक विंडो की होती है बेसिकली। ओके, मतलब ऐसे ये एक बना होगा, ठीक है, ऐसा, this is a window key, ध्यान रखना इस चीज का। ओके, तो ये विंडो की क्या करती है बेसिकली, स्टार्ट मेन्यू आती है। जैसे अगर मैं अपनी विंडो की दबाऊं, ठीक है, तो देखो ये पूरा एक स्टार्ट का, स्टार्ट मेन्यू आ गया। ओके, नाउ अब देखते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, वो माउस के बारे में बात करेंगे हम। माउस, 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 ये वो चूहा नहीं है, ध्यान रखना, ये माउस कंप्यूटर का अलग है। ओके, माउस में क्या होता है, एक लेफ्ट क्लिक एक राइट क्लिक, है ना, एक क्या होगा, एक लेफ्ट क्लिक होगा, एक राइट क्लिक होगा, और बीच में ऐसे एक पहिया सा लगा होता है, मतलब व्हील लगा होता है आगे पीछे पेज को ऊपर नीचे करने के लिए। ऐसे अगर मैं अपने माउस में अगर इसको ऐसा करूं तो ये पेज ऊपर नीचे चलता चला जाएगा, है ना। राइट क्लिक में क्या है, बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, है ना। लेफ्ट क्लिक में क्या हो जाएगा, लेफ्ट क्लिक में उसको किसी भी फाइल को हम खोल सकते हैं उससे। ओके, बस इतना ही था माउस में, और जानने की जरूरत है नहीं आपको। ऑल राइट, नेक्स्ट देखते हैं।
Performing basic file operation, this is important. यहाँ पे अब, अ, मजेदार चीजें शुरू हो जाएंगी और इजी वाली भी। ओके, नाउ देखो, परफॉर्मिंग बेसिक फाइल ऑपरेशंस, एक बेसिक फाइल ऑपरेशन को परफॉर्म करना है। Now files and folders, all information are stored in computer kept in files. अब ये फाइल और फोल्डर होते क्या है, ठीक है, वो हमें बात करेंगे इस बारे में। तो फाइल क्या होती है बेसिकली, फाइल क्या है, हाँ, ऑल Information. फाइल एक ऐसी, आ, जो है, क्या बोलते हैं, आपने देखा होगा फाइल क्या होती है। जैसे अब मैं एक नॉर्मल प्रैक्टिकल लाइफ में एग्जांपल में इस्तेमाल करूं, आप बोलते हो नहीं हो मेरे डॉक्यूमेंट्स कहाँ रखे हैं, आपके फादर कहते हैं उस फाइल में रखे हैं, ले, ले लो, है ना। जितनी भी Information है बेसिकली हम कहाँ पे, अ, सेव करते हैं, हम फाइल में सेव करते हैं, ठीक है। तो हमारी जितनी भी Information है वो कहाँ पे सेव करते हैं, फाइल में सेव करते हैं। और फाइल को कहाँ सेव करते हैं, फाइल को फोल्डर में सेव करते हैं, ध्यान रखना। Okay, now each file is given a file name, her file को अपना अपना एक नाम दिया जाता है, है ना। एंड फाइल नेम एक्सटेंशन, और उसका एक एक्सटेंशन दिया जाता है। हर फाइल को अपना एक नाम दिया जाता है और उस फाइल नेम को क्या दिया जाता है, एक एक्सटेंशन दिया जाता है। एक्सटेंशन क्या होता है, वो ये बताता है बाहर से ही देख के, है ना। जैसे हमें बताना हो कि इस, ये फाइल किस टाइप, हाँ, अगर हमें बताना हो कि ये फाइल किस टाइप की है और इसके अंदर, आ, बाहर से ही अगर बताना हो कि ये फाइल किस टाइप की है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, फाइल एक्सटेंशन देखेंगे। फाइल एक्सटेंशन देखेंगे मतलब उसका जो पीछे का जो एड्रेस है वो देखेंगे। देखो जैसे नोटपैड की जो फाइल होती है, नोटपैड की फाइल के अंदर जो एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी। मान लो कि, आ, अगर म-, मैंने एक नोटपैड, नोटपैड में होता है क्या बेसिकली, नॉर्मली टेक्स्ट टाइप करते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है ना, उसमें क्या करते हैं हम टेक्स्ट टाइप करते हैं, ठीक है, कुछ भी टाइपिंग करेंगे, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, नोटपैड भी एक ऐसा ही एक टाइपिंग का, अ, सॉफ्टवेयर है और इसकी जो फाइल है वो किस नाम से सेव होती है, जैसे मैं अगर, अ, फाइल का नाम सेव करता हूं ए जे, ठीक है, ए जे, तो जो नोटपैड है वो अपने आप इसके पीछे क्या लगा देगा, डॉट टी एक्स टी। तो हमें ये पता चल जाएगा कि ये जो फाइल है ये एक नोटपैड की फाइल है। समझ में आई बात? ओके, उसके बाद देखो नेक्स्ट इज इमेज फाइल। आप ध्यान से देखना, किसी भी, अ, अगर आपको चेक करना हो ना ये कि भाई कैसे इसको चेक करना है, आप सिंपल किसी भी फाइल के ऊपर राइट क्लिक करना और उसकी प्रॉपर्टीज में जाना, ठीक है। जैसे, अ, यहाँ पे अगर मैं शायद दिखा पाऊं आपको, एक सेकेंड, जैसे यहाँ पे अगर मैंने राइट क्लिक किया किसी भी सॉफ्टवेयर के ऊपर या कहीं पे अगर मैं राइट क्लिक करता हूं तो उसकी प्रॉपर्टीज के ऊपर चले जाते हैं। लेट्स से मैं आपको दिखा देता हूं एक बार, है ना। अ, ये जैसे एक पीडीएफ है, हम्म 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 मैं दिखाता हूं आपको। जैसे ये वर्ड डॉक्यूमेंट है, मैंने इसके ऊपर राइट क्लिक किया, राइट क्लिक किया तो यहाँ पे क्या हो गया, देखो प्रॉपर्टीज पे गया मैं, इसकी जब प्रॉपर्टीज पे गए तो यहाँ पे देखो डॉट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। ये देखो ध्यान से देखो, ये जो चीज है ना इसको ध्यान से देखो, जो ये वर्ड की जो फाइल है डॉट डी ओ सी एक्स, मतलब जो डॉट डॉक्यूमेंट, ये क्या है, डॉक्यूमेंट की एक फाइल है। ओके, नाउ नेक्स्ट देखते हैं हमारा जो टॉपिक है वो है हम्म अब फोल्डर क्या होता है, फोल्डर के बारे में देखते हैं। A folder is a location where a group of file can be stored. Folder एक ऐसा लोकेशन है जहां पे ग्रुप ऑफ फाइल जो है वो स्टोर हो सकती है। ओके, नाउ सिंपल है, फोल्डर सबको पता होगा यार मेरे हिसाब से तो कि फोल्डर होता क्या है। अब देखो आगे, यहाँ पे कुछ शॉर्टकट्स हैं, ये आपको याद करने पड़ेंगे यार, ठीक है। ये शॉर्टकट्स आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि एक शॉर्टकट हो सकता है आएगा एग्जाम में, ठीक है, तो आप याद कर लो। कंट्रोल प्लस जेड मतलब अंडू, अंडू मतलब पीछे चले जाना, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल प्लस वाई मतलब रीडू, वापस से करना उस काम को। कंट्रोल प्लस ए सब सारा सबको सेलेक्ट ऑल कर देगा, ठीक है। जैसे आ, मैं इसको करके दिखाऊं तो मैं धीरे धीरे जैसे मैं यहां से ऐसे कर्सर को लेके गया और ऐसे लेके जाऊंगा, लेकिन अगर मैं कंट्रोल ए दबा दूं तो देखो सब कुछ सेलेक्ट हो गया अपने आप। अभी मैंने कंट्रोल ए दबाया तो सब कुछ सेलेक्ट हो गया, ठीक है। तो कंट्रोल ए का मतलब ये होता है। कंट्रोल एक्स मतलब कट, वहां से किसी भी चीज को काट देगा ये। उसके बाद कंट्रोल प्लस सी का मतलब कॉपी कर देगा, ठीक है, ये क्या करेगा, कॉपी। कंट्रोल प्लस वी का मतलब है पेस्ट, जहां से हमने कॉपी किया अब कहीं पे जाके पेस्ट करना है तो ये पेस्ट कर देगा, ओके। उसके बाद कंट्रोल प्लस पी का मतलब प्रिंट करना है किसी भी चीज को तो प्रिंट कर देगा। उसके बाद कंट्रोल प्लस एस का मतलब होता है सेव, मतलब किसी भी फाइल को सेव कर देगा, सिंपल, ठीक है। तो ये जो शॉर्ट फॉर्म्स है आपको याद करने पड़ेंगे, शॉर्टकट कीज, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है और यहां से कोई भी एक शॉर्टकट की आ सकती है एग्जाम में, ध्यान रखना, ओके। नेक्स्ट देखते हैं हम कंप्यूटर केयर एंड मेंटेनेंस। अब ज्यादा टाइम लगेगा नहीं इस यूनिट में, फटाफट से खींच देंगे इसको, ठीक है। देखो कंप्यूटर केयर और मेंटेनेंस, अभी कंप्यूटर केयर की जरूरत क्यों होती है, सिंपल सी बात है, जो कंप्यूटर केयर है मतलब कि उसकी हिफाजत करनी है, उसको मेंटेन करना है हमें, ठीक है, वो होती क्यों है, मतलब क्यों करते हैं कंप्यूटर केयर, ओके, वो हमें पता लगाना है, ओके ऑलराइट। तो जब देखो सबसे पहले कंप्यूटर की केयर हम कैसे कर सकते हैं, हम कीबोर्ड कीबोर्ड की हेल्प से कंप्यूटर की केयर कर सकते हैं। जैसे कीबोर्ड का क्या करना है, कीबोर्ड के ऊपर कुछ होते हैं लोग खाना खा लेते हैं, है ना, मतलब आ, कोई मूवी चल रही होती है और वहीं पे बैठ के खाना खा रहे हैं, पॉपकॉर्न खा रहे हैं, कुछ भी ऐसा कीबोर्ड पे के पास, तो उससे क्या होता है कीबोर्ड गंदा हो जाता है, है ना। तो इससे हमें क्या करना है, कीबोर्ड को रेगुलरली साफ करना है ब्रश से, ठीक है। ब्रश मतलब टूथ ब्रश से साफ मत करना, उसका एक अलग ब्रश आता है, उससे कर सकते हैं। उसके बाद स्क्रीन, जो कंप्यूटर की जो स्क्रीन होती है, बेसिकली मेंटेन करना है हमें, है ना, साफ सुथरा रखना है। तो यहाँ पे स्क्रीन हो जाएगी। स्क्रीन क्या है, वाइप अप रेगुलरली, स्क्रीन पे धूल जम जाती है तो उसको बार बार साफ करना है, ठीक है। उसके बाद कीपिंग द कंप्यूटर कूल, इसका मतलब ये है कि जैसे बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, कभी-कभी गेम खेलने लग जाते हैं, जिससे क्या होता है कंप्यूटर गर्म हो जाता है। सेम आपका फोन है, जैसे बीच में एक कीड़ा आया था जिसका नाम था पबजी, है ना, बहुत सारे लोग पबजी खेलते थे गेम में, तो उससे क्या होता था, फोन पूरा गर्म हो जाता था, है ना, तो वो नहीं करना है। सेम ऐसे ही कंप्यूटर को भी क्या करना है, कूल रखना है, मतलब उसमें ज्यादा चीजें इस्तेमाल नहीं करनी, उसके ऊपर उसको लोड नहीं देना, ओके। फिर हैंडल डिवाइस केयरफुली, उसको आराम से लेके जाना है। अगर मान लो आपको एक जगह से दूसरी जगह फोन लेके जाना है तो आराम से लेके जाना है, ठीक है, गिराना नहीं है। फिर do not over charge your battery, अपनी जो बैटरी होती है उसको ओवर चार्ज नहीं करना, ध्यान रखना, do not over charge your battery, okay. उसके बाद do not run too many program at a time, एक साथ बहुत सारे प्रोग्राम हमें नहीं चलाने हैं। अगर हमने एक साथ बहुत सारे प्रोग्राम चलाए तो क्या हो गया, कंप्यूटर की बैंड बज जाएगी, या जो मोबाइल होगा उसकी बैंड बज जाएगी, ज्यादा दिन तक चल नहीं पाएगा, है ना, ओके। तो ये तो था मेंटेनेंस का, हम उसको कैसे मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। इजी पॉइंट्स है ये, नहीं अपनी मर्जी से, आप अपनी मर्जी से भी पॉइंट लिख सकते हो, ओके। नाउ आगे देखो, प्रिपेयर अ मेंटेनेंस शेड्यूल। अब एक मेंटेनेंस का शेड्यूल बनाएंगे हम, ठीक है भाई, कैसे उसको मेंटेन करना है। सबसे पहले तो डेली मेंटेनेंस है। डेली मेंटेनेंस मतलब सिंपल एक प्लान बनाएंगे कि भाई कैसे कैसे उसको मेंटेन करना है। डेली मेंटेनेंस का मतलब हो गया उसमें कुछ टेम्परेरी फाइल्स होंगी, ठीक है, वो डिलीट कर सकते हो, ओके। उसके बाद वीकली मेंटेनेंस, वीकली मेंटेनेंस का मतलब क्या हो गया, उसको वीक सिंपल हफ्ते में एक बार देखना है पूरा सब कुछ। फिर उसके बाद मंथली, महीने में पूरा एक बार देखना है। तो ये अपनी मर्जी से आप लिख सकते हो इसके अंदर, ठीक है, कुछ भी, ओके। नाउ नेक्स्ट देखो, बैकअप योर डाटा। अब जो डाटा होगा उसका बैकअप रखना है। अगर मान लो आ, कुछ फोन में ना कुछ प्रॉब्लम आ गई, अब बहुत सारे लोग होंगे कि किसी का फोन हैंग हो जाता है, है ना, तो उसको जब हम रीसेट करते हैं, रीसेट करते हैं मतलब वापस से उसी सिचुएशन में करते हैं जैसा वो नया आया था, तो क्या होगा, उसके जो सॉफ्टवेयर है वो सारा सब कुछ अपने हमारा जो डाटा होता है उसको डिलीट कर देता है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, अपने डाटा को अगर हमने बैकअप नहीं किया तो हमारा सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। तो इसलिए हमें बैकअप रखना चाहिए अपना, ओके, ताकि गलती से हमसे कोई बटन दब जाए तो फिर भी हमारा जो कॉन्टैक्ट नंबर है या कोई भी ऐसी चीजें वो सेव रह सकें, okay. Now scanning and clearing cleaning the virus. अगर मान लो आ, किसी कंप्यूटर में वायरस आ जाए तो उसको रेगुलरली हमें स्कैन करना पड़ेगा, है ना, एंटीवायरस से। किससे? एंटीवायरस से, ओके। फिर यहाँ पे देखो, removing spam from your computer. Computer में जो स्पैम फोल्डर होते हैं, स्पैम मतलब कभी कभी क्या होता है, आपने देखा होगा।
कि जो फेक वेबसाइट्स होती हैं वो बहुत सारे मेल्स भेज देती हैं, है ना, फेक आप मैसेजेस आते हैं, तो वो क्या होते हैं, वो सारे स्पैम होते हैं। अब यहाँ पे कंप्यूटर नहीं मोबाइल भी हो सकता है, ध्यान रखना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्पैम जैसे जीमेल होता है उसमें भी स्पैम अकाउंट, स्पैम जीमेल्स होते हैं, तो वो क्या होता है, ये सारे के सारे डिलीट करते रहना चाहिए हमें। ओके नाउ तो इससे क्या होगा, हमारे कंप्यूटर की मेंटेनेंस होती रहेगी और हम कंप्यूटर की हिफाजत कर पाएंगे अच्छे से। ठीक है भाई, आई होप ये जो सेशन थ्री है ये समझ में आया होगा। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा उस पर बात करते हैं। तो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है computer security and privacy use to prevent loss of data. अब जो डाटा का जो लॉस होता है उसको कैसे बचाना है हमें, ठीक है, वो देखेंगे अब। नाउ देखो सेशन फोर में है computer security and privacy use to prevent loss of data. देखो थ्रेट्स टू कंप्यूटर, एक किसी कंप्यूटर को या ये भाई मोबाइल भी रिप्लेस करते हैं, आ, कर सकते हैं, किसी भी एक कंप्यूटर को या फिर मोबाइल को क्या क्या खतरा होता है उसके बारे में बात करेंगे। तो देखो सबसे पहले फिजिकल खतरा क्या होता है। फिजिकल खतरा तो ये है, कोई भी आपका फोन चुरा ले, कोई भी आपका कंप्यूटर चुरा ले, कोई भी आपका डेस्कटॉप चुरा ले, लैपटॉप चुरा ले, है ना, तो ये फिजिकल है। फिजिकल मतलब क्या, टच करके आपका नुकसान कर दे, ठीक है। उसके बाद आइडेंटिटी, कोई भी आपकी आइडेंटिटी चुरा ले। आइडेंटिटी कैसे चुराएगा, कोई भी हैकर हुआ अगर, मान लो where a hacker steal your personal information, phone hack, आपका फोन हैक कर ले और आपकी जो पर्सनल information है उसको चुरा ले, ठीक है, और उस पर्सनल information को चुरा के गलत इस्तेमाल करे, ठीक है, अपनी आइडेंटिटी बता के, तो लोगों को तो लगेगा कि आपने ये काम किया है, लेकिन इसको कर कौन रहा है, वो हैकर। तो यहाँ पे क्या होगा, आइडेंटिटी भी चोरी हो जाती है, ठीक है, समझ में आया आइडेंटिटी कैसे कौन चुराता है, हैकर्स। उसके बाद सॉफ्टवेयर पायरेसी, ये खतरे हैं बेसिकली। सॉफ्टवेयर की पायरेसी क्या होती है, this is a stealing of software, ये सॉफ्टवेयर का चुराना होता है। Include using distributing unlicensed and unauthorized copies of computer program और सॉफ्टवेयर। अब जैसे होता क्या है, आपने बहुत बार देखा होगा कि किसी किसी सॉफ्टवेयर में ना पासवर्ड आता है उसका इनबिल्ट, कि भाई अगर ये पासवर्ड नहीं डालोगे ना तो ये खुलेगा नहीं, है ना। तो कभी कभी क्या होता है, ऐसा क्रैक बना देते हैं लोग कि वो बिना पासवर्ड के चलने लग जाए, है ना। तो ये क्या हो गया, सॉफ्टवेयर पायरेसी, मतलब उसकी कॉपी, जैसे शूज की आती है ना first copy, second copy, third copy, है ना, ओरिजिनल से अलावा, तो ऐसे ही ओरिजिनल सॉफ्टवेयर होगा उसकी कॉपी बन जाएंगी, और वो कॉपी क्या होगी, या तो सस्ते में काम करेंगी, ठीक है, या फिर बिना पासवर्ड के खुल जाएंगी। ओके, जिससे क्या होगा, जो ओरिजिनल कंपनी जो सॉफ्टवेयर बना रही है उसका पैसा बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो वायरस क्या होता है। वायरस की वजह से भी बहुत ज्यादा खतरा होता है। वायरस आपको पता ही होगा, नाम तो सुना ही होगा, थ्री इडियट्स वाला वायरस नहीं है ये, ठीक है, ये कंप्यूटर का वायरस है। Okay, now virus are computer program that can damage the data. अब जो वायरस होता है वो क्या होता है, कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर के जो डाटा है उसको डैमेज कर सकता है, एंड सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स को भी वो क्या कर सकता है, डैमेज कर सकता है और हमारी information को चुरा सकता है। Okay, that is the virus.
ठीक है भाई। नाउ मैं फटाफट से इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इसमें कुछ है नहीं ऐसा बताने लायक, ठीक है, समझाने लायक। ओके, उसके बाद देखो वॉर्म्स। अब ये वायरस कितने टाइप के होते हैं, वॉर्म्स, ये अर्थवॉर्म नहीं है। Okay, now these, these are viruses that replicate themselves. अब जो वॉर्म्स होते हैं, वॉर्म्स का काम क्या होता है, वॉर्म क्या करते हैं, अपने ही जैसे आ, जो फोटोकॉपी बना लेते हैं। जैसे आपने देखा होगा कोविड, कोरोना, कोरोना में क्या होता, अपने ही जैसे वो क्या कर लेता था, जो वायरस था वो अपने ही जैसे फोटोकॉपीज बना ले रहा था, है ना। तो ऐसे ये क्या करता है, वॉर्म क्या करता है, किसी भी कंप्यूटर में घुस के अपने ही जैसी क्या करता है, फोटोकॉपी बनाएगा और फिर उस कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर पे अटैक कर देगा। ओके, सेम ऐसे ही अगला जो वायरस है हमारा, दैट इज ट्रोजन हॉर्स। ये ट्रोजन हॉर्स बड़ा ही खतरनाक है। ये एक बेसिकली ये एक धोखेबाज होता है, मतलब पहले तो आपको बोलेगा कि तू मेरा दोस्त है और फिर आपको धोखा देगा। फॉर एग्जाम्पल कैसे, शुरू में तो ट्रोजन हॉर्स क्या होता है, खुद को ऐसे प्रतीत करवाता है, मतलब खुद को ऐसे बिहेव करवाता है कि ये बहुत ही ज्यादा यूजफुल है पूरे कंप्यूटर के लिए और ये कंप्यूटर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। लेकिन कुछ टाइम बाद जब वो पूरा डीप अंदर तक घुस जाता है सॉफ्टवेयर के अंदर, जब उसको पता चल जाता है सारी लोकेशंस का इंपॉर्टेंट फाइल कहाँ है, तब वो अपना रंग दिखाना शुरू करते हैं। ये होता है बहरूपिया। ट्रोजन हॉर्स क्या होता है, बहरूपिया, ठीक है। तो इस बहरू, ये बहरूपिया बड़ा ही खतरनाक है, ठीक है भाई, तो इससे भी खतरा है कंप्यूटर को। ओके, नेक्स्ट देखो ऑनलाइन प्रेडेटर। ये प्रेडेटर क्या होता है, प्रेडेटर मतलब राक्षस। ऑनलाइन जो राक्षस बैठे होते हैं वो, वो क्या करते हैं online predators normally, online predators are people who trap you into inappropriate relationships, ठीक है। अब ये ऑनलाइन लोग, ऑनलाइन के जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, आपको ट्रैप करते हैं। अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे फेसबुक पे, है ना, बाद में पता चलता है कि कोई लड़की बन के बात कर रहा था, वो तो लड़का निकलता है, है ना। तो ये क्या होता है, ऑनलाइन प्रेडेटर्स होते हैं जो ट्रैप करते हैं लोगों को, ठीक है। तो ऐसा बहुत, अब स्पैम कॉल्स करना, है ना, जैसे बोलते हैं नहीं आपको पच्चीस हजार की लॉटरी लग गई, इतने की लॉटरी लग गई, ये सब क्या है, ऑनलाइन प्रेडेटर्स होते हैं। ये क्या करते हैं, इससे भी कंप्यूटर को खतरा होता है, ठीक है, और ह्यूमन बींग्स को भी। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो प्रोटेक्टिंग योर डाटा। अब हम अपने डाटा को प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं, उसकी हिफाजत कैसे करेंगे वो देखते हैं। नाउ यूज पासवर्ड, सिंपल सी बात है, अपने फोन में पासवर्ड रखें जिससे कोई भी दूसरा पर्सन आपके फोन को या कंप्यूटर को ना खोल पाए। ओके, उसमें एक एंटीवायरस लगा के रखें, फायरवॉल लगा के रखें। फायरवॉल का मतलब दीवार, ठीक है, जैसे होता नहीं है आप किसी कमरे में बंद हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, अगर किसी को आपको मतलब कोई स्लैप करना है, थप्पड़ मारना है, तो वो क्या करेगा, पहले उसको कम, कमरे का दरवाजा तोड़ना पड़ेगा तब वो आएगा। तो ये फायरवॉल है। ऐसे ही जो कंप्यूटर्स होते हैं उसमें एक दीवार लगाई जाती है ताकि जब भी कोई वायरस अटैक करे तो पहले इस दीवार को तोड़े, ठीक है। फिर ऐसे ही एंटीवायरस को इंस्टॉल कर लेना चाहिए। उसके बाद एनक्रिप्ट डाटा, एनक्रिप्ट डाटा क्या होता है? This is usually done by bank and companies. अब ये जो डाटा होता है ये बैंक और कंपनियों के द्वारा किया जाता है। विच इंपॉर्टेंट कस्टमर information, जहां पे क्या होता है कस्टमर की information जो है वो सेव होती है, ठीक है। और ये एनक्रिप्टेड मतलब कि ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड डाटा है, इसको कोई खोल नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि इसमें किसी भी कस्टमर की डिटेल्स सेव है, ओके। उसके बाद secure sites, give details of credit card, bank account only on secure sites, जैसे फोन पे, ठीक है, पेटीएम, ये सारी क्या है, सिक्योर साइट्स हैं। हम यहाँ पे क्या करते हैं, अपना जो डाटा होता है, अपना जो क्रेडिट कार्ड है उसकी डिटेल, जो डेबिट कार्ड है, हमारा बैंक की अकाउंट डिटेल है, इस ऐप में इंस्टॉल करते हैं और इससे पैसे कटवा देते हैं। कोई भी सामान लेना हो, जैसे बोलते हैं ना पेटीएम कर देंगे, पेटीएम क्या कैसे कर देंगे, क्योंकि उसमें आपका एक अकाउंट लिंक है, बैंक अकाउंट लिंक है, तो वो क्या है, सिक्योर साइट्स हैं। और वहां पे क्या होता है, आपके जो बैंक अकाउंट है वो कुछ ही साइट पे लिंक होते हैं, ठीक है। तो ये था आपका जो unit, that is information and communication technology. I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, ठीक है। और यार इस वीडियो को शेयर कर देना जरूर, ठीक है, because our next target 1700 अपने जो फैमिली मेंबर्स है उनको क्रिएट करना, ठीक है। और इसकी जो पीडीएफ है टेलीग्राम ग्रुप में डाल रहा हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फटाफट से ज्वाइन करो। यूनिट 1 2 3 एंड 4 जो अभी तक नहीं देखी है, सिलेबस कंप्लीट नहीं किया है, फटाफट से कर लो, क्योंकि इसके बाद ये हमारा जो था बेसिकली ये लास्ट जो यूनिट था जो बच गया था, अब ये भी कंप्लीट हो गया। अब हम mostimportantquestion, डायरेक्टली mostimportantquestion को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहले आप इन सारी वीडियोस को कंप्लीट करो, उसके बाद उस वीडियो को करना जहां पे mostimportantquestion मिलेंगे आपको, ठीक है। और एक भी क्वेश्चन हम नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। So thank you so much video देखने के लिए, एंड uh, फटाफट से शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, ओके।